Hello friends, learn free export import video series के पार्ट 22 में आपका स्वागत है। I am Paresh Solanki, international export import trainer and exporter. मैं खुद भी एक एक्सपोर्टर हूं और ये वीडियो में आपको बताऊंगा how to export by sea step by step process. Yes, मैं Export करता हूं तो क्या-क्या स्टेप फॉलो करता हूं यहां पे वीडियो में आपको बताऊंगा। तो Export का जर्नी कहां से शुरू होता है? जब Export का ऑर्डर कंफर्म होता है वहां से Export का जर्नी शुरू होता है। तो सबसे पहले मैं परफॉर्मा साइन एंड स्टैम्प करता हूं, उसके बाद मेरा जो बायर है वो एडवांस पेमेंट भेजता है और वो पेमेंट मुझे आ जाता है। उसके बाद वो पेमेंट मैं मेरे सप्लायर को देता हूँ, जो भी part like twenty percent thirty percent advance जो भी देना है, और मैं मैन्युफैक्चरिंग जो है शुरू करवाता हूँ। और मुझे पता होता है एज पर परफॉर्मा इनवॉइस के हिसाब से कि मुझे कंट्री को कब जो है Export करना है, कब लाइक एफओबी करना है कंट्री को। तो उसमें लिखा रहता है कि वन मंथ का मेरे पास टाइम है। समझो आज पहली तारीख है तो नेक्स्ट फर्स्ट तारीख से पहले मेरा कंट्री एफओबी हो जाना चाहिए। तो सबसे पहले मैं सीएचए को कांटेक्ट करता हूं कि भाई last week of this month मुझे कंटेनर Export करना है, तो उसका पूरा शिपिंग का शेड्यूल, कौन सी लाइन अवेलेबल है, कौन सी लाइन का सबसे अच्छा रेट है, वो मुझे आप बताओ। तो सीएचए मुझे जो है रेट बताता है। उसके बाद मैं जो है रेट को कंफर्म कर देता हूं और मेरा कंटेनर बुक कर लेता हूं। मतलब कंटेनर बुकिंग मतलब मैं सीएचए को कंफर्मेशन दे देता हूं। कंटेनर बुकिंग तो जब Export होते हैं तभी होगा, बट अभी से मैं सीएचए को कंफर्मेशन देता हूं कि ये मेरा प्लानिंग है, लास्ट वीक में Export करना है। तो सीएचए से कंफर्म हो गया। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज है Export करने के लिए लगने वाले डॉक्यूमेंट। तो बायर ने जो भी डॉक्यूमेंट मांगे, थर्ड पार्टी इंस्पेक्शन मांगा है, प्रोडक्ट का टेस्टिंग रिपोर्ट मांगा है, तो जब प्रोडक्ट का मैन्युफैक्चरिंग हो रहा है तब उसका टेस्टिंग करवाना डिपेंड रहता है। बायर ने कब टेस्टिंग रिपोर्ट मांगा है उस हिसाब से डिपेंड रहता है, और पूरा टेस्टिंग रिपोर्ट करवाना है, थर्ड पार्टी इंस्पेक्शन मांगा है तो वो करवाना है, और जो है गुड्स को अच्छी तरह से मैन्युफैक्चर करना है, क्वालिटी में कोई भी इधर उधर नहीं होना चाहिए। तो पूरा मैं क्वालिटी चेक करता हूँ, और जब गुड्स बन रहा है तो एक बार दो बार डिपेंड, मैं खुद जाता हूँ या मेरा जो एम्प्लॉइज वगैरह है वो लोग जाते हैं और जो है गुड्स को पूरा चेक करते हैं कि क्वालिटी गुड्स बन रहा है, वो लोग कोई गोलमाल तो नहीं कर रहे ना। देखिए ये सब देखना हमारा काम है। नेक्स्ट है फिर गुड्स बन जाता है तो अच्छी तरह से उसका पैकिंग करना है, उसका ग्रॉस वेट नेट वेट करना है, और जो है उसका इनवॉइस एंड पैकिंग लिस्ट बनाना है। क्या बनाना है? इनवॉइस एंड पैकिंग लिस्ट बनाना है। उसके बाद जो है invoice and packing list CHA को दे देना है और सीएचए को बोलना है हमें कंटेनर चाहिए। अगर फैक्ट्री स्टफिंग करना है तो फैक्ट्री पे कंटेनर बुलाना है, उसका परमिशन जो है कस्टम से लेना पड़ता है, वो भी सीएचए जनरली लेके देता है, तो कोई प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं है। Export import बहुत ही ईजी है। जब मैं invoice and packing list CHA को देता हूं, सीएचए उसके ऊपर से शिपिंग बिल फाइल करता है। हमारा जो कार्गो है फैक्ट्री से लोड होकर पोर्ट में जाता है और वहां पे कस्टम क्लींस हो जाता है, और कस्टम क्लींस हो जाने के बाद वो कार्गो मेन पोर्ट में जाता है। जब उसका शिप आता है वो कंटेनर शिप में चला जाता है और हमारा जो कंटेनर है वो एफओबी हो जाता है, और उसके बाद हमको बीएल मिल जाता है। मतलब हमारा कंट्री यहाँ से Export हो गया और इंडिया के अंदर Export का जनरल फॉर्मेलिटी यहाँ पे खत्म हो गया, हमको बीएल मिल जाता है। और दूसरे सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिन या सारे डॉक्यूमेंट इकट्ठा करना है और बायर को कुरियर कर देना है। अगर एडवांस पेमेंट है तो बायर को डायरेक्ट कुरियर कर सकते हो, अगर उधारी है तो आपकी बैंक को देना है, बैंक आपकी बायर को कुरियर करेगी। तो इस हिसाब से जो है स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस होता है बाय सी Export में। और मैं आपको बता दूं, आप एक बार दो बार Export कर लोगे ना, फिर ये प्रोसेस आपके लिए बहुत ही नॉर्मल हो जाएगा। इसमें क्या होता है कि जो नए नए लोग हैं जो Export करना चाहते हैं बहुत डरते हैं कि सर क्या होगा, एक्सीडेंट वगैरह हो गया तो। यहाँ पे इंश्योरेंस भी रहता है तो एक्सीडेंट वगैरह का भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं आपको बता दूं, मैंने Export import जीरो से शुरू किया तो मैं मेरे को भी ऐसा डर था पहले कि इसका इतना दस लाख का कंट्री Export हो रहा है, रास्ते में कहीं चोरी हो गया तो, किसी ने उसको लूट लिया तो, कंट्री में गुड्स खराब हो गया तो, कंट्री का एक्सीडेंट हो गया तो, बायर ने गुड्स रिजेक्ट कर दिया तो, ऐसे बहुत सारे डाउट मेरे मन में भी थे। बट जब मैंने Export import प्रैक्टिकली शुरू किया, मेरा Export import business होने लगा, मैं एक सक्सेसफुल एक्सपोर्टर बन गया। आज के दिन में मुझे ऐसे कोई डाउट नहीं है, ये बिजनेस पूरा सेफ है, पूरा सिक्योर है और जो है सिस्टम से बिजनेस करते हैं तो यहाँ पे लॉस भी नहीं है, बेनिफिट ही बेनिफिट है। गवर्नमेंट भी इतना Export को सपोर्ट करती है, गवर्नमेंट के बेनिफिट भी अच्छे मिलते हैं यहाँ पे। तो आप भी Export import business करना चाहते हो तो कर सकते हो। आपको बस राइट नॉलेज होना चाहिए और प्रॉपर आपके मेंटर का गाइडेंस होना चाहिए, आप सक्सेसफुल एक्सपोर्टर बन सकते हो। Thank you for watching this video. क्या आप step by step practically export import सीखना चाहते हो? Then join advance level export import practical training, everything about export import, जिसके अंदर 100% Export import सिखाने का गारंटी है with life time support. To registered call now. Let's go global together. Thank you.